One plus one more than two, a wrong mathematical expression, but बहुत सारी सच्चाई है इसमें जीवन के बारे में। परेशान मत होइए। आप सोच रहे होंगे कि क्या बात कर रहे हैं, थंबनेल में तो कुछ और लिखा था। इस सेशन में हम लोग करेंगे तीन महत्वपूर्ण सवाल जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, और ऐसा सवाल आपने पहले कभी नहीं किया होगा। ऐसे सवालों में एग्जाम में गलती हो जाएगी अगर आप इसका कॉन्सेप्ट नहीं समझते होंगे। तो प्रोबेबिलिटी और Mensuration का संगम हम करेंगे। स्टेटमेंट का मतलब क्या है, पहले इस पे आते हैं। जीवन में ना हमेशा ध्यान रखिएगा बेटा कि लाइफ में कई बार ना ग्रोथ नहीं दिखती आपको, बट एक सर्टेन पॉइंट के बाद ना तगड़ी ग्रोथ मिलती है। वो क्यों होता है, इसको बोलते हैं कंपाउंडिंग, नॉन लीनियरिटी। तो लाइफ में चीज़ों का आउटकम लीनियर नहीं होता है, मतलब बहुत समय तक ऐसा लगेगा कोई आउटकम ही नहीं है, और फिर एकाएक आउटकम आता है और बहुत बड़ा आउटकम आता है। तो अपने कर्म करते रहिए, रेगुलर अपनी स्टडीज लर्निंग को करते रहिए। अगर चेंज नहीं दिख रहा है तो भी घबराइए मत, ये वाला फेज है वो, बट इस फेज के बाद एक ऐसा फेज आता है जहां पर आप उड़ान भरेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। आप सभी ने अगर प्रोबेबिलिटी पढ़ी होगी तो प्रोबेबिलिटी में हम लोग पढ़ते हैं कि प्रोबेबिलिटी एक इवेंट ई के होने की, उसको हम पढ़ते हैं कि वो एन ई होता है अपॉन एन एस होता है। एन एस आपका सैंपल स्पेस होता है, एन ई मतलब वो इवेंट जो हो रहे हैं वो क्या है उतने सैंपल स्पेस में। इसको हम ऐसे भी पढ़ते हैं कि भाई ये होता है number of favourable outcomes upon total number of outcomes. अब होता क्या है कि एग्जाम में जब आप जाते हो तो आपने जितने भी सवाल किए होंगे उसमें नंबर ऑफ आउटकम्स को आप काउंट करते हैं, टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स को आप काउंट करते हैं और उससे डिवाइड करके आपका आंसर आता है। तो हमारे दिमाग में ये सेंस होता है कि जो नंबर ऑफ जो आउटकम्स हैं, फेवरेबल आउटकम्स हैं, वो कोई संख्या है जिसको आप काउंट कर सकते हो, चाहे परमुटेशन कॉम्बिनेशन यूज करके या फिर डायरेक्ट। जैसे बावन पत्तों में एक पत्ता चुनना है तो बावन सी वन, ठीक है, या फिर एक ही चुनना है तो उसको बावन ही बोल सकते हैं। बावन में से दो पत्ते चुनने हैं तो बावन सी टू, राइट। पर ये जो एक्सप्रेशंस हैं ये सिंपली क्वांटिटी को डिनोट करते हैं, right, it's, it's like counting. पर कई बार प्रोबेबिलिटी में ये जो एन ई और एन एस हैं ये नॉर्मल क्वांटिटीज नहीं रह जाती हैं, बल्कि ये एरिया को भी डिनोट कर सकती हैं। यस, क्षेत्रफल, मैं वही आपको यहां समझाने जा रहा हूं। और देखिएगा बड़ा इंटरेस्टिंग सा सवाल है। जैसे ये सवाल आपके सामने है कि एक पॉइंट हमने लिया है, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल के अंदर एक पॉइंट लिया है रैंडमली। आपको यह बताना है कि क्या प्रोबेबिलिटी है कि वो जो पॉइंट हमने रैंडमली चुना है उसकी दूरी किसी भी कॉर्नर से एक सेंटीमीटर से अधिक है। यानी किसी भी कॉर्नर से अगर आप मेजर करो तो उसकी दूरी एक सेंटीमीटर से अधिक होनी चाहिए। अब देखिएगा जरा इस सवाल को कैसे हम इसमें समझेंगे, क्योंकि बड़ा ही मजेदार सा प्रश्न है। तो देखिए मैंने आपके सामने एक ट्रायंगल बनाया, ठीक। अब आप ये चाहते हो कि इस कॉर्नर से एक सेंटीमीटर से आगे हो, तो मैं कहूँगा अगर मैं एक सेंटीमीटर का रेडियस लेके इस तरह का एक आर्क खींच दूँ और मैं पॉइंट को कहीं यहाँ पर लूँगा तो इस कॉर्नर से तो एक सेंटीमीटर आगे आ जाएगा। सेम काम आप यहाँ से करो ऐसे, सेम काम आप यहाँ से करो ऐसे। तो अब अगर आप कोई भी पॉइंट इस रीजन में लोगे तो वो पॉइंट इस कॉर्नर से एक सेंटीमीटर से ज्यादा, यहाँ से भी एक सेंटीमीटर से ज्यादा, यहाँ से भी एक सेंटीमीटर से ज्यादा है। ये बात बिल्कुल समझ में आ गई और इसका रेडियस, इसका जो साइड है वो चार है। अब आप विजुलाइज करिए कि ये जो सारे पॉइंट इस रीजन में हैं, जरा विजुलाइज करिए कि इस रीजन में इनफाइनाइट पॉइंट्स होंगे। तो अगर आप उन सारे पॉइंट्स को विजुलाइज करने की कोशिश करेंगे तो आपके दिमाग में ना एक बहुत सुंदर पिक्चर दिखने वाली है कि भैया ये सारे पॉइंट्स को अगर हम एक साथ देखते हैं, ऑल पॉसिबल पॉइंट्स, तो वो तो एक एरिया रीजन है। तो यहाँ पर आपका जो एनी है, नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स हैं, वो ये पिंक वाला एरिया रीजन है। और जो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स हैं, एनएस सैंपल स्पेस, वो क्या है? वो इस ट्रायंगल का पूरा एरिया है, क्योंकि इस त्रिभुज के भीतर अगर मैं आपके सामने एक त्रिभुज रखूँ और उस त्रिभुज के भीतर जितने भी पॉइंट हैं, एनएस क्या है? A point inside equilateral triangle, वो एनएस है। तो इस त्रिभुज के भीतर वो सारे पॉइंट्स जो इसके अंदर हैं, अगर आप उसको विजुलाइज करने की कोशिश करेंगे तो आपको क्या मिलने वाला है जरा बताइए? ये मिलने वाला है। तो बेसिकली जो सैंपल स्पेस है वो इस पूरे ट्रायंगल का एरिया है, और जो हमारा नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स है वो एरिया है इस पिंक रीजन का। तो यहाँ पर एनी और एनएस क्या है? एरिया रीजंस हैं। देखिए कितना मजेदार है। तो अगर आपको इस सवाल को सॉल्व करना है तो आप कैसे करेंगे? आप कहेंगे जो प्रोबेबिलिटी मुझे निकालना है कि डिस्टेंस किसी भी पॉइंट की एक सेंटीमीटर से अधिक हो, तो वो एक सेंटीमीटर से अधिक वाले जो पॉइंट होंगे, पहली बात तो एनएस क्या होगा? वो होगा root three by four into four का स्क्वायर, क्योंकि भुजा चार है। और जो ये पिंक वाले रीजन का एरिया बनेगा वो बनेगा वही root three by four into four square, यानी पूरे इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया माइनस ये जो तीन आपको दिख रहे हैं ना, ये तीन आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे छोटे छोटे पोर्शंस, तो इन तीन छोटे छोटे पोर्शन को घटाना पड़ेगा हमें ये ऑरेंज वाले पोर्शंस को। तो ये तीन सर्कुलर पोर्शंस हैं और मजेदार बात क्या है कि ये तीनों सर्कुलर पोर्शन में ये 60 डिग्री, ये 60 डिग्री, ये 60 डिग्री है। तो 60-60 डिग्री के अगर मेरे पास तीन सेक्टर्स हैं और मैं उनको ऐसे बैक टू बैक अरेंज कर दूँगा 60 60 60, तो ये 180 डिग्री बन जाएगा, एक रेडियस है, सेमी सर्कल बन जाएगा। तो ये वैल्यू आपकी आ जाएगी minus pi by two into R square, ठीक है, इसका एरिया सेमी सर्कल का एरिया बन जाएगा। अब इसी को मुझे सॉल्व करना है, तो आप 4 से 4 काटेंगे तो ये बनेगा four root three minus pi by two upon चार से चार कटेगा, ये बनेगा फोर रूट थ्री। अगर मैं टू को एलसीएम ले लूं तो ये बन जाएगा eight root three minus pi upon eight root three बन जाएगा। तो eight root three minus pi upon eight root three आपको बी ऑप्शन में दिया है, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो गया। अब इसी पे दो सवाल और प्रैक्टिस करवा दूँ, पक्का हो जाएगा ये कॉन्सेप्ट आपका, ठीक है। तो देखिएगा ध्यान से, ये कह रहा है एक पॉइंट को हमने रैंडमली सेलेक्ट किया है, ट्रायंगल के अंदर है और उस ट्रायंगल की भुजाएँ 3 4 5 सेंटीमीटर की है। आपको प्रोबेबिलिटी बतानी है कि जो डिस्टेंस है उस चुने गए पॉइंट की वो किसी भी कॉर्नर से 1 सेंटीमीटर से अधिक होना चाहिए और पॉइंट हमें ट्रायंगल के अंदर लेना है। अब आप सभी को यह चीज मालूम होगा यार कि 3 4 5 का अगर आप इक्विलेटरल ट्रायंगल लेते हैं तो वो राइट एंगल ट्रायंगल कहलाएगा, इसमें तो किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो देखो ये राइट एंगल ट्रायंगल हो गया, तो बना लो राइट एंगल ट्रायंगल फटाक से। राइट एंगल ट्रायंगल बनाने के बाद आपको यह भी पता है कि हमें अब आगे क्या करना है, हमें तीन पोर्शंस बनाने हैं 1 सेंटीमीटर वाले तीनों कॉर्नर से, ठीक है, क्योंकि जो चीज आप सीख चुके हो कॉन्सेप्ट, सेम चीज यहाँ भी है, बट यहाँ पर इस तीन तरह के सर्कुलर पोर्शन बनेंगे, 1 1 1 1, और ये भुजा आपकी 3 है और ये भुजा आपकी 4 है, और चूँकि हाइपोटेनस 5 दिया था तो ये राइट एंगल है, राइट। अब आप क्या कहोगे कि भैया जिस जोन का मुझे एरिया चाहिए, ठीक है, जो हमारा बेसिकली बनने वाला है नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम, वो कौन सा रीजन है? ये वाला रीजन है। अगर यहाँ आप पॉइंट ले लो तो तीनों कॉर्नर से 1 सेंटीमीटर से ज्यादा की दूरी हो जाएगी, तो ये एरिया रीजन हमारा फेवरेबल आउटकम हो गया। और साथ ही साथ आपको ये भी पता है कि ये तीनों जो रीजंस हैं, ठीक है, ये भी अगर मैं मिला लूँ तो ये जो टोटल हरा प्लस पिंक है, ये टोटल ट्रायंगल का एरिया है, वो हमारा सैंपल स्पेस है, ठीक। तो आप जरा प्रोबेबिलिटी निकालते हैं तो जो प्रोबेबिलिटी निकलेगी यहाँ से वो क्या निकलेगी, आप कहोगे कि देखो इस राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया क्या बनेगा, हाफ इंटू तीन इंटू चार, ये हमारी वैल्यू हो गई दो दूनी चार, तीन दूनी छह, तो ये हमारा सैंपल स्पेस हो गया, एनएस हमारा छह हो गया। और जो ये पिंक रीजन का एरिया है वो कैसे बनेगा, वो आपका बनेगा कि इस छह में से यानी टोटल एरिया में से मुझे ये तीन जो सेक्टर्स हैं, देखो एक सेक्टर 90 डिग्री का है, एक सेक्टर अगर आप बोलोगे थीटा का है, अगर आपने बोला कि ये सेक्टर थीटा का है तो ये सेक्टर 90 माइनस थीटा का बनेगा। यस, अब एक 90 है, एक थीटा है, एक 90 माइनस थीटा है, तो टोटल जो एंगल बनेगा ये 180 बनेगा। यानी अगेन यहां मामला किसका है, सेमी सर्कल का है। टोटल जो बनेगा वो एक रेडियस का सेमी सर्कल बन जाएगा। तो इसका जो एरिया बनने वाला है वो क्या बनने वाला है, आप कहोगे ये बनेगा मेरा again pi into one square by two. तो आप इसको लिखिए पाई बाई टू। क्वेश्चन में बोला है कि पाई को आप बाईस बटे सात ले सकते हैं, तो पाई को अगर आप बाईस बटे सात रखोगे, दो से कटेगा ग्यारह बटे सात बनेगा, तो छह माइनस ग्यारह बटे सात बटे छह हो गया। तो ये वैल्यू हो गई सात छंग बयालीस माइनस ग्यारह कितना हो गया इकतीस, और इकतीस बटे बयालीस आपका आंसर आ गया, आपका आंसर आ गया ए। ठीक है, चलिए एक सवाल और करते हैं और इस कॉन्सेप्ट की समाप्ति। तो देखिए यहां पर क्या कह रहा है आपसे कि आपने एक स्क्वायर लिया है और उस स्क्वायर के भीतर आपको एक पॉइंट लेना है, ऐसे लेना है कि चारों कोनों से उसकी दूरी क्या है, एक सेंटीमीटर से अधिक हो। ठीक, तो देखिएगा ध्यान से क्या करना है आपको। आपको पता है कि स्क्वायर के भीतर का अगर कोई पॉइंट हमें लेना है, कि हमने स्क्वायर के भीतर का कोई पॉइंट मान लिया एज्यूम करना है, तो अगर सैंपल स्पेस की मैं बात करूंगा तो वो तो बड़ी आसानी से समझ में आ रहा होगा आपको कि वो तो पूरे स्क्वायर का एरिया सैंपल स्पेस हो जाएगा हमारा। और जो हमें रिक्वायर्ड एरिया है वो कैसे मिलेगा, तो आप ये कहोगे ये वो एरिया है जहां पर हमारा पॉइंट अगर होगा तो सारे कोने से एक सेंटीमीटर से अधिक की दूरी हो जाएगी। ठीक है, और क्या करना है आपको ये भी पता है कि पूरे स्क्वायर के एरिया में से इन चारों क्वार्टर सर्कल का एरिया घटा देंगे तो हमें हमारा रिक्वायर्ड आउटकम मिल जाएगा, फेवरेबल आउटकम। तो जरा निकालते हैं इसकी प्रोबेबिलिटी। तो आप कहोगे देखो चार सेंटीमीटर अगर साइड आपने दी है तो जो area region sample space represent करेगा वो चार चौके सोलह बनाएगा। इस पिंक रीजन का एरिया जो हमारा फेवरेबल आउटकम है वो कैसे मिलेगा, इस पूरे स्क्वायर के एरिया में से मैं ये चार क्वार्टर सर्कल, अब चार क्वार्टर सर्कल है, ये 90 डिग्री का कोण है, तो चार बार 90 डिग्री तो ये 360 डिग्री हो गया, और ये वैल्यू अगर 360 डिग्री हो गई और एक का रेडियस है तो ये पूरा कंप्लीट सर्कल हो गया, तो ये वैल्यू हो गई आपकी पाई इंटू वन। पाई की वैल्यू बाईस बटे सात रखनी है, सवाल में बोला है, तो ये हो गया आपका सोलह माइनस बाईस बटे सात बटे सोलह, ये आपकी कैलकुलेशन है। तो देखो आप सबसे पहले दो से अगर काट लो तो ये आठ बन जाएगा, दो से काट लो तो ये भी आठ बन जाएगा, दो से काटोगे तो ये ग्यारह बन जाएगा। अब वैल्यू हो गई आपकी सातों अट्ठे छप्पन, छप्पन में से अगर ग्यारह घटाऊंगा तो पैंतालीस मिलेगा, और ये सातों अट्ठे छप्पन आपकी वैल्यू हो गई पैंतालीस बटे छप्पन, तो आपका जो आंसर हो गया वो सी हो गया पैंतालीस बटे छप्पन। उम्मीद करता हूं ये कॉन्सेप्ट आपका अभी तीन सवालों से हो गया क्लियर हंड्रेड परसेंट।
अगर मजा आया तो वीडियो को लाइक भी कर लेना, कमेंट भी कर देना और बोल देना कि ऐसे और वीडियो डालिए सर, मजा आएगा। और एक और चीज, प्रोबेबिलिटी में अगर आपको अपने 100% कंफ्यूजन खत्म करने हैं तो ये क्लास मैं लेके आ रहा हूं जो कि 3 अक्टूबर को सुबह 11 बजे होगी। ssc cgl mains के लिए स्पेशल RaMothon। RaMothon का मतलब है मेरा मैराथन। complete probability, इससे बाहर कुछ नहीं, बेसिक से लेके हर लेवल तक के सवाल करवा दूंगा। प्रोबेबिलिटी में कोई भी सवाल बाहर से आपको नहीं मिलेगा, अगर मिलेगा भी तो उसकी धज्जियां भी तुम उड़ा दोगे क्योंकि तुम्हें कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर होगा। ये मेरा WhatsApp Channel है, इसको ज्वाइन करना ना भूलें ताकि हम और आप जुड़े रहें। चलिए, good bye, thank you so much. पढ़ाई करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Bye bye.